अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मेरे किचन में raan Roast हो रही है। ईद की मुनासबत से ये बहुत ही स्पेशल डिश है, तो चलें हम स्टार्ट करते हैं। ये यहाँ पर मैंने बकरे की एक raan ली है जिसका वज़न तकरीबन दो किलो है और इसको मैं नाइफ़ के साथ कट लगा लूँगी। अच्छी तरह से इसको कट लगा लेने हैं। नाइफ़ तेज़ होनी चाहिए ताकि आसानी से कट लग जाए और अपने हाथ को बचाकर बहुत ही केयरफुली आपने ये काम करना है। तो दोनों साइड पे मैंने कट लगा लिए और ये ध्यान रहे कि डीप कट लगाने हैं ताकि जब हम इसको marinate करें तो सारे स्पाइसेस अच्छी से अच्छे से इसके अंदर पेनिट्रेट कर सकें। उसके बाद मैंने एक ट्रे में पानी लिया और इस पानी के अंदर मैंने half cup of white vinegar लिया है। सिरका डाल दिया, पानी के अंदर मिक्स किया और इस raan को मुझे इसके अंदर डिप कर देना है दस मिनट के लिए। अब पानी इतना होना चाहिए जिसमें raan अच्छे से डिप हो जाए। अगर ये पानी कम है तो मैं इसमें पानी और डालूँगी और अगर आपके पास इतना डीप बर्तन नहीं है तो आप इसकी साइड उल्टा भी सकते हैं। अच्छा, दस मिनट के बाद मैंने एक ये ट्रे लिया और उसके ऊपर ये वायर रैक रखा। अब ये वायर रैक कहाँ से आया है? ये मैंने फ्रिज की शेल्फ़ निकाली है। तो मैंने ये raan इसके ऊपर रखी और मुझे इसको तीस मिनट के लिए इसके ऊपर ही रहने देना है ताकि इसका सारा पानी नीचे ट्रे में ड्रेन कर जाए। तीस मिनट के बाद जब पानी ड्रेन हो गया तो मैंने इसको एक बड़ी सी कढ़ाई में डाला और इसको फ्राई कर लिया। अच्छे तरीके से इसको मुझे फ्राई कर लेना है। दोनों तरफ से जब ये फ्राई हो जाएगी तो इसको ठंडा होने के लिए रख दिया और उसके बाद मैंने एक बोल लिया प्यारा सा और उसमें मैंने एक कप योगर्ट का ऐड कर दिया। साथ ही साथ मैंने क्वार्टर कप लिया है lemon juice, ginger garlic paste के दो टेबलस्पून भर के लिए हैं और ये हरी मिर्च है पिसी हुई, छः से सात हरी मिर्चें थी। सॉल्ट वन टेबलस्पून, लाल मिर्च का पाउडर वन टेबलस्पून, कुटी लाल मिर्च वन टेबलस्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, टिक्का मसाला वन टेबलस्पून, कचरी powder one and half tablespoon, धनिया पाउडर वन टेबलस्पून, ज़ीरा powder one tablespoon and yellow food colour quarter teaspoon, one by four teaspoon. इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से इस दही के अंदर मिक्स कर लिया तो ये हमारा एक मज़ेदार सा मैरिनेशन तैयार हो गया। अब मैंने दोबारा से ट्रे ली और ये जो फ्राइड raan है इसको मैं रख दूंगी इस ट्रे के अंदर।
और ये जो मैंने बनाया है बैटर, इसको इसके ऊपर उंडेल दूंगी क्योंकि मुझे इस raan को marinate करना है। अच्छे से इसमें कट भी लगे हैं और ये फ्राई भी हुई है, तो इसका फ्राई करने से इसका कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो दोनों तरफ से मैं अच्छे तरीके से इसको marinate कर दूंगी। हाथ के साथ सारे कट्स के अंदर भी मैरिनेशन को फिल कर देना है और इसको मैं छः से आठ घंटे के लिए छोड़ दूंगी, फ्रिज में रख दूंगी। अच्छा जी, आठ घंटे के बाद मैंने क्या किया कि मैंने एक एल्यूमिनियम फॉइल लिया और उसके ऊपर बटर पेपर भी स्प्रेड कर दिया और इसके ऊपर मैंने ये जो मैरिनेटेड raan है इसको रख दिया और जो मसाला इसके ऊपर से थोड़ा उतर गया है वो दोबारा से इसके ऊपर मैंने फैला दिया। अब इस raan को मैं पैक कर दूंगी इस एल्यूमिनियम फॉइल और बटर पेपर के अंदर, तो ये अच्छा सा पार्सल तैयार हो जाएगा। इसको पैक करने के अब दो फ़ायदे हैं, एक तो ये इजी टू हैंडल हो जाएगा और दूसरा ये कि जब हम इसको स्टीम देंगे तो इसका मसाला लीक नहीं करेगा, पानी में नहीं गिरेगा, बल्कि ये इसके अंदर ही रहेगा सारा, इसका एरोमा भी, मसाला भी। तो पैक करने के बाद मैंने नाइफ़ के साथ इसको थोड़ा थोड़ा सा प्रिक कर दिया है, दोनों साइड से प्रिक करना है ताकि जब ये इसके अंदर स्टीम भरे तो ये फटे या खुले नहीं। उसके बाद मैंने फ्लेम ऑन किया और एक बड़े देगचे में पानी रख लिया। अब मैंने अंदाज़ा पहले से ही कर लिया था कि raan इसके अंदर पूरी आ जाएगी। मैंने छः से आठ गार्लिक क्लोव्स लिए हैं, लहसुन वो डाल दिए, थोड़ा सा पुदीना डाला और मैंने डाले हैं लीमू के छिलके। ये वही छिलके हैं जिनका मैंने जूस निकाला था। अब ये चीज़ें ऑप्शनल हैं, अगर आप इनको स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं, खाली पानी में भी स्टीम दे सकते हैं। अब इसके अंदर मैंने ग्लास प्लेस किए हैं। इन ग्लास को मैं एज अ सपोर्ट रख रही हूँ कि मैंने इसके ऊपर ये स्टीम रैक रखना है, इसलिए कि जब पानी बॉईल हो तो वो raan को टच ना करे और स्टीम रैक थोड़ा हाइट पे रहे। तो मैंने इसको अच्छे से प्लेस कर दिया इसके अंदर raan को, इसको कवर किया और इसके ऊपर ये वज़न रख दिया है। अब मैंने एल्यूमिनियम फॉइल की ही ये स्ट्रिप्स काटी हुई हैं और इन स्ट्रिप्स को मैं यूँ इसके ऊपर लगा दूंगी, देगचे को अच्छे से बंद कर दूंगी ताकि जब इसके अंदर स्टीम बने तो वो स्मोक आउट ना करे। और इसको मुझे दो घंटे कुक करना है। पहले दस मिनट ये हाई फ्लेम पे कुक होगा और उसके बाद मीडियम टू लो फ्लेम पे।
तो दो घंटे के बाद जब मैंने देगचे को खोला तो ये बहुत ही मज़ेदार और टेंडर और बिल्कुल गली हुई raan तैयार हो गई है। इसका गोश्त मुकम्मल तौर पे नरम हो चुका है और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा है। बड़ी आसानी से ये raan तैयार हो गई है। तो इस ईद पर आप इसको बनाएं अपने लिए, अपने प्यारों के लिए। मुझे फीडबैक दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आपका और मेरा ताल्लुक आपस में जुड़ा रहे। तो नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।